जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Apna Target Government Job में। चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दबा लीजिए ताकि आपको हर न्यू नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। फिलहाल हम बात करें FRI में जो वैकेंसी है तो FRI क्या है, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देहरादून। तो आप कैसे जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको जो देहरादून से वैकेंसी आई है कैसे आप फॉर्म अप्लाई करेंगे। सबसे पहले क्या है, आपको जाना है ऑफिशियल वेबसाइट पर। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपका इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आता है ग्रुप सी रिक्वायरमेंट और यहाँ पे आपको दिखाई देगा click here to apply group C requirement application form 2022। तो आप कैसे फॉर्म अप्लाई करेंगे सारी डिटेल जो है आपको लास्ट तक वीडियो देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आप अगर पूरी वीडियो देखेंगे तो आप ऐसा कोई भी फॉर्म नहीं है जो आप नहीं भर पाएंगे। हर फॉर्म लगभग एक जैसा आता है। इसमें क्या क्या इंस्ट्रक्शन जानने होते हैं आपको। पहली बार आपको फोटोग्राफ कैसा अपलोड करना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, सिग्नेचर, ये सारी चीज़ें जो है आपको ध्यान में रखना है। आपका इस तरह का इंटरफेस खुलाएगा तो आपको इस तरह का इंटरफेस आगे दिखाई देगा मूव टू नेक्स्ट स्टेप। उसके बाद आपको फिर मूव टू नेक्स्ट स्टेप कर लेना है एंड रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर लेना है। और जैसे आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे तो थोड़ी देर में आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या आपको थोड़ी देर वेट करना पड़ सकता है। अगर आपको कोई ज़्यादा हेल्पलाइन चाहिए तो आपको हेल्प डेस्क नंबर भी यहाँ पर दिया हुआ है एंड आप 10 बजे से 6 बजे तक आप जो है कॉल कर सकते हैं। तो आपको जो है मोर डिटेल्स के लिए आपको ये नंबर भी हेल्पलाइन नंबर शो किए गए हैं। और जैसे आपका फॉर्म जो है खुल के आ जाएगा तो यहाँ पे आपको पोस्ट सेलेक्ट कर लेना है। आपका पोस्ट है टेक्नीशियन फील्ड लैब रिसर्च, आपका technician maintenance, technical assistant paramedical, lower division clerk, forest guard, steno grade second, store keeper, driver, ordinary grade, multitasking staff. तो आप किस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो वो अपना पोस्ट जो है सिलेक्ट कर लेंगे। आप अपने एलिजिबिलिटी के हिसाब से आप अपना सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद क्या है, आपको डालना है यहाँ पर फुल नेम। तो आपको यहाँ पर क्या है अपना नाम जो है डाल देना है। एंड नाम डालने के बाद आपको आगे दिखाई देगा आपका नेशनलिटी, तो यहाँ पे आपको नेशनलिटी जो है डाल देना है। उसके बाद आता है जेंडर, आप मेल हैं फीमेल हैं वो अपना सिलेक्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद आता है आपका वर्ग, जनरल से है, ओबीसी, एससी, एसटी, वो आप अपना सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप एससी से बिलोंग करते हो तो आपका इस तरीके से आपको अपना जो है सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद क्या है, आपको डालना है आधार नंबर। तो आधार नंबर आपका 12 डिजिट का होता है, वो आपको यहाँ पर डालना है। एंड नीचे दिया हुआ है आपका are you personal disability, आपका 40% ज़्यादा विकलांग है तो आप यस कर सकते हैं, अन्यथा नो कर देंगे। उसके बाद इसको नीचे कर लेंगे। नीचे दिया हुआ है क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं या एक्स सर्विसमैन हैं तो यस कर सकते हैं, अन्यथा नो कर देंगे। तो बताए क्या आप केंद्रीय सरकार के कर्मचारी हैं कि जो आप 3 साल कम से कम आपने निरंतर सेवा की हो। तो अगर आप ऑलरेडी रेगुलर एम्प्लॉय हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय, केंद्र सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब में, तो आप यस कर सकते हैं। तीन साल से ज़्यादा आपकी सेवा होनी चाहिए, अन्यथा नो कर देंगे। उसके बाद पूछता है क्या आप आई सी एफ आर ई में आप कर्मचारी हैं, तो यस कर सकते हैं, अन्यथा नो कर देंगे। एंड उसके बाद आता है आपका डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे क्या है आपको डेट ऑफ बर्थ जो है डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपका दिया हुआ है मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद आपको अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर, कोई और मोबाइल नंबर अवेलेबल है तो आप डाल सकते हैं, अन्यथा आपको ये ऑप्शन खाली छोड़ देना है। उसके बाद क्या है आपका आता है ईमेल आईडी, तो आपको ईमेल आईडी खुद का ही डालना है। एंड ईमेल आईडी डालने के बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। और जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो जैसे आपने रजिस्टर किया तो यहाँ पे क्या है कि आपका ओटीपी आ जाएगा। तो आपको ईमेल और मोबाइल का ओटीपी दोनों अलग-अलग आएगा, तो वो आपको डाल देना है। अगर आपका ओटीपी नहीं आ रहा है तो आपको रिसेंड ओटीपी कर देना है। एंड ओटीपी डालने के बाद आपका थ्री डिजिट का ओटीपी आता है दोनों पे, तो आपको दोनों जो है अलग-अलग डालना होगा, तो आप जब भी वेरीफाई कर पाएंगे। एंड उसके बाद क्या है आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। और जैसे आप कंटिन्यू पे करेंगे तो आपका थोड़ी देर लोडिंग चलेगा। लोडिंग चलने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन जो है रजिस्ट्रेशन जो है हो जाएगा। एंड उसके बाद क्या है आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। एंड जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पूछता है आपका फादर्स नेम, तो यहाँ पे क्या है आपको फादर्स नेम डाल देना है। उसके बाद आता है आपका मदर्स नेम, तो यहाँ पे आपको मदर्स नेम जो है डाल देना है। तो फादर्स एंड मदर्स नेम आपको सारी डिटेल जो है दसवीं की मार्कशीट के हिसाब से फिलअप करनी है। उसके बाद आपका पूछता है मैरिटल स्टेटस, वैवाहिक स्थिति, आप सिंगल हैं तो सिंगल, मैरिड है तो मैरिड। उसके बाद आपका क्या है एड्रेस आता है, तो आपको एड्रेस में पूछता है आपका विलेज, पोस्ट, आपका जो है आप अगर शहर से बिलोंग करते हैं तो आपका गली, स्ट्रीट जो भी अपना डाल देंगे, अपना जो है कॉलोनी, वो सारी चीजें जो है फिलअप कर देंगे। फिलअप करने के बाद आपको नीचे कर लेना है। नीचे आपको दिया हुआ है नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, तो आपको जो पास में कोई रेलवे स्टेशन है उसका नाम आपको यहाँ पर फिलअप करना है। एंड उसके बाद नीचे देखेंगे आप, आपको दिखाई देगा सिटी, आप अगर इसमें अगर सिटी डाल सकते हैं या फिर अपना डिस्ट्रिक्ट जो है इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद पूछता है आपका राज्य, किस राज्य से बिलोंग करते हैं, वो आपको राज्य सिलेक्ट कर लेना है। एंड आपका पिन कोड, आपका एरिया का जो पिन कोड है आपका आधार कार्ड में दिया हुआ है, वो आप पिन कोड जो है डाल सकते हैं। एंड इसके बाद आता है परमानेंट एड्रेस, तो प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस में फर्क क्या होता है, जो परमानेंट एड्रेस आपके डोमिसाइल में होता है, आधार कार्ड में होता है, सारे डॉक्यूमेंट्स में आपने जो भी एड्रेस कराया है वही आपको डालना है। तो सेम सेम प्रोसेस है, आपको विलेज, पोस्ट, तहसील, डिस्ट्रिक्ट डालने के बाद आपको क्या है सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पर करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर अपलोड करना है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप टेंथ लिख सकते हैं। सबसे पहले आपने टेंथ किया है, उसका किस बोर्ड से किया है तो आप बोर्ड डाल देंगे या विश्वविद्यालय का नाम डाल देंगे, कॉलेज का नाम डाल देंगे। एक चीज जो है यहाँ पर आपको फिलअप करनी होगी, तो आपने किस बोर्ड से किया था वो आप नॉर्मली डाल सकते हैं। उसके बाद आपका सब्जेक्ट, आपके ऑल सब्जेक्ट इसमें जो भी सब्जेक्ट है वो लिखने हैं। एंड उसके बाद किस ईयर में पास किया था वो आपको डालना है। उसके बाद क्या है, आपको आपको परसेंटेज लिखना है, आपका टेंथ में कितना परसेंटेज था और यहाँ पे अपना मार्कशीट जो है अपलोड कर देना है। तो मार्कशीट अपलोड करने के लिए आपको क्या है, यहाँ पर साइज का विशेष ध्यान रखना है कि आपका वन एम बी से कम का पीडीएफ होना चाहिए। एंड अपलोड कर देंगे तो आपका इस तरह का अपलोड लिखा आ जाएगा। यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हैं आपने क्या अपलोड किया है। उसके बाद क्या है, आपको ट्वेल्थ नीचे ट्वेल्थ लिख देना है। उसके बाद उसका बोर्ड लिख देना है। उसके बाद आपका आर्ट्स है, साइंस, कॉमर्स, वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। एंड किस ईयर में पास किया था वो आपको डालना है। एंड परसेंटेज कितना था वो आपको फिलअप करना है। एंड मार्कशीट चूज कर लेनी है एंड अपलोड फाइल पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप अपलोड करेंगे इस तरह का जो है आपके सामने लिखा आ जाएगा। तो आप चेक कर सकते हैं आपका अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पर जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है मिनिमम वो आप डाल सकते हैं। एमटीएस के लिए टेंथ कंपलसरी है, एलडीसी के लिए ट्वेल्थ कंपलसरी है। उसके लिए आपका क्या है आगे दिया हुआ है ग्रेजुएशन। तो आपका अगर आपके पास ग्रेजुएशन अवेलेबल है, कोई अदर क्वालिफिकेशन है, डिप्लोमा है, डिग्री है, आईटीआई है, तो यहाँ पे आप अपना लिख देंगे। किस बोर्ड से पास किया था वो आपको डाल देना है, सब्जेक्ट कौन सा था वो आपको लिखना है, एंड किस ईयर में पास किया था वो डाल देना है, एंड परसेंटेज डाल देना है। फाइल को चूज करने के बाद अपलोड कर देना है। उसके बाद भी अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो आप डाल सकते हैं, अन्यथा आपको क्या है सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। एंड सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपका थोड़ी देर लोडिंग चलने के बाद आपका फॉर्म जो है आगे बढ़ जाएगा। तो आपको ये यहाँ पर क्या है थोड़ी देर वेट भी करना पड़ सकता है। तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो सारी चीजें जो है आपकी अपलोड हो चुकी है, आपका वन एम बी से कम पीडीएफ में होना चाहिए। तो ये पीडीएफ आपको अपलोड करते समय ध्यान रहे, आपको एक बार चेक कर लेने कि आपका सही अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है। उसके बाद आपका आता है फोटोग्राफ। तो आपका फोटोग्राफ का साइज मिनिमम सौ बाई सौ, तो आपका विड्थ एंड हाइट दोनों चीज सौ बाई सौ होने चाहिए या डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ, इससे ऊपर और नीचे नहीं होना चाहिए। पिक्सल में आपका हाइट सौ है और आपको जो है लंबा आपका जो है विड्थ भी सौ ही करना है, या फिर डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ कर सकते हैं। तो उसके बाद आपको क्या है चूज फाइल करके अपलोड कर देना। अपलोड कर देंगे तो आपका इस तरह का अपलोड होकर आ जाएगा। वही सिग्नेचर की बात करें तो आपका सिग्नेचर सौ बाई सौ एंड आपका डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ, वही आपका लंबाई चौड़ाई फिक्स दिया हुआ है, विड्थ एंड हाइट आपको फिक्स ही सेट करना है। एंड अपलोड करने के बाद आपको नीचे दिया हुआ है मैट्रिकुलेशन आपका जो है हाई स्कूल की मार्कशीट, तो यहाँ पे आपका मार्कशीट है या आपके पास सर्टिफिकेट है तो वो भी आप अपलोड कर सकते हैं। तो वन एम बी से कम आपका पीडीएफ में होना चाहिए। उसके बाद आता है आपका जो है ऑब्जेक्टिव, आपका जो है रिलेटिव केस, आपका जो अगर आपने कभी आपत्ति अपनी मार्कशीट में कोई गलती रही है तो आपको वो अपलोड कर देना है। जो आपने एप्लीकेशन लगाया होगा वो आपको लगा देना है। उसके बाद क्या है आपका डिक्लेरेशन फॉर्म है, आपको दोनों में क्लिक कर लेना है कि हाँ मैं सहमत हूँ, आप जो है बिल्कुल अपना डाटा शेयर करना चाहते हैं, तो मैं इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, मुझे अपने डाटा शेयर करने है, वो आपको दोनों कंडीशन जो है पास कर लेनी है। एंड उसके बाद क्या है सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। और जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म जो है चेक करने के लिए आ जाएगा। तो आपको अपना फॉर्म जो है यहाँ पर चेक कर लेना है। जैसे सेव एंड कंटिन्यू करेंगे आपका कोई भी गलती है तो आप फिर भी सुधार कर सकते हैं। आपका कोई भी गलती है तो आप नॉर्मली सुधार कर लेंगे। आपका फॉर्म जो है बिल्कुल सही भरा है।
आपको यहाँ पे क्या है सारी डिटेल जो है चेक कर लेनी है। आपके फॉर्म में कोई गलती है तो आप एडिट डिटेल करेंगे। उसके बाद क्या है आपको मेक पेमेंट कर लेना है। एंड मेक पेमेंट करने के बाद आपका पेमेंट ऑप्शन जो है खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या है आपको पेमेंट जो है कर देना है। और जैसे पेमेंट कर देंगे आपका पेमेंट के लिए आपका debit card, credit card, net banking, ये सारे ऑप्शन जो है आपके सामने खुल के आ जाएंगे। तो आप किसी पे कर देंगे ना आपका फॉर्म जो है फाइनल हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आप अपना फॉर्म जो है खुद ही फिल कर पाएंगे और आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
सब्सक्राइब करें।
Thank you for watching Apna Target Government Job.